प्रश्न दिया गया है, एक गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल 616 मीटर स्क्वायर है, इसकी त्रिज्या ज्ञात कीजिए। इस गोले का पूरा का पूरा क्षेत्रफल दे दिया गया है। ये जो लाल रंग से आपको दिखाई दे रहा है, ये पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या कह रहा है, 616 मीटर स्क्वायर है। तो इसकी आपको त्रिज्या ज्ञात करनी है। देखिए ये इसका केंद्र है और केंद्र से सतह के बीच की दूरी ये क्या कहलाती है, त्रिज्या कहलाती है। तो ये पूरी लंबाई आपको निकालना है। तो हम मान लेते हैं, माना गोले की त्रिज्या, गोले की त्रिज्या आर है। हमने मान लिया कि गोले की त्रिज्या आर है। अब हमें इसे ही निकालना है। अब देखिए प्रश्न में क्या दिया गया है, प्रश्न से, प्रश्न से क्या दिया गया है, इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो पृष्ठीय, पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर कितना है, 616 मीटर का स्क्वायर। अब हम जानते हैं कि गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. तो इसकी जगह पर हमने फोर पाई आर स्क्वायर लिख दिया, बराबर इधर 616 मीटर स्क्वायर छोड़ दे रहे हैं, अभी मात्रक बाद में लिखेंगे। अब यहाँ सबका मान रखिए और हल कर लीजिए, अभी आपको त्रिज्या प्राप्त हो जाएगी। तो फोर पाई का मान बाईस बटे सात गुणे आर स्क्वायर, यही आपको निकालना है 616। अब इसको इस तरह लिख सकते हैं, चार गुणे बाईस गुणे आर स्क्वायर बटे सात बराबर छः सौ सोलह। अब इसका बटा एक कर लीजिए और कैंची गुणा कर लीजिए। तो इन सब का गुणा करेंगे एक से तो आएगा चार गुणे बाईस गुणे आर स्क्वायर. इन सब का गुणा जब एक से करेंगे तो वही प्राप्त होगा और बराबर इधर क्या हो जाएगा, 616 गुणे सात। अब हमें आर स्क्वायर निकालना है तो आर स्क्वायर को बाएं पक्ष में रोकेंगे, बराबर 616 गुणे सात बटे ये सब कहाँ चले जाएंगे, नीचे चार गुणे बाईस। अब यहाँ देखिए कट रहा है चार इक्कम चार और इधर देखिए चार इक्कम चार और दो बचा चार पंजे बीस, फिर एक बचा चार चौके सोलह। तो क्या आया एक सौ चौवन गुणे सात बटे बाईस। अभी भी कट रहा है लेकिन हम यहाँ पे काटेंगे तो आर स्क्वायर बराबर एक सौ चौवन गुणे सात बटे इधर क्या बचा? बाईस। अभी भी कर रहा है ग्यारह से, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह इक्कम ग्यारह और चार बचा तो हो गया चौवालीस, ग्यारह चौके चौवालीस, पुनः दो से कटा दो इक्कम दो, दो सत्ते चौदह, तो आर स्क्वायर बराबर क्या बचा? आर स्क्वायर बराबर बचा सात गुणे सात। अब हमें आर स्क्वायर का मान नहीं मालूम करना है, हमें केवल आर का मान मालूम होना चाहिए। देखिए यहाँ आर हमें निकालना है, तो आर निकालने के लिए क्या करेंगे, हम बाएं पक्ष का वर्गमूल लेंगे, तो वर्गमूल लिए तो आर आया, तो दाएँ पक्ष में भी हमें वर्गमूल लेना पड़ेगा, तो सात गुणे सात इसका वर्गमूल लेंगे तो सात आएगा, यानी आर बराबर सात, और इसका मात्रक क्या था, मीटर स्क्वायर में था, तो ये त्रिज्या है, लंबाई, इसका मात्रक क्या होगा, मीटर। तो यह है दोस्तों उत्तर, यानी इस गोले की त्रिज्या कितनी होगी, सात मीटर।